नमस्कार, गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत है mobile pathshala के यूट्यूब चैनल पे। मैं manish verma आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कहानी ये है कि मेरे भाई, मैंने बहुत सारे पेपरों को उठाया, बहुत सारी जगह मैंने सर्च किया, मैंने देखा कि इस टाइप के सवाल CHSL में, mts में ढेर सारे पूछे गए हैं, और अगर ऐसे सवाल mts CHSL में ढेर सारे पूछे गए हैं तो मुझे ये लगा कि इस पर एक सेशन लेना चाहिए। मेरे भाई, चूंकि मैं नंबर सिस्टम ही पढ़ा रहा हूं, इसलिए मैं आपसे एक ही चीज कहना चाहता हूं कि जैसा कभी ऐसा लेक्चर मिले तो प्लीज इसको छोड़िए मत, कंप्लीट देखिए। एक दो कमेंट मुझे आए थे कि आपका प्रयास बहुत अच्छा है, thank you so much, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। दूसरी चीज, बच्चों ने कहा था कि आप थोड़ा सा इंग्लिश में सवाल प्रोवाइड करने का प्रयास करिए, तो मैं मानता हूं इस चीज को कि इंग्लिश में सवाल प्रोवाइड करने चाहिए, और मैं इस तरफ कदम उठा भी रहा हूं कि इंग्लिश में सवाल मिलेंगे मिलेंगे, ठीक है ना। आप देखो, हमें, हमने सीजीएल में बहुत सारे सवाल इंग्लिश में ही प्रोवाइड कराए हैं, ठीक है, और सारे के सारे सवाल आप इंग्लिश में ही प्रोवाइड होते हैं। दूसरी तीसरी चीज क्या है कि ये वाले सेशन में मैंने पर्सनली टाइपिस्ट से बोला नहीं था कि भाई आप सारे के सारे सवाल इंग्लिश हिंदी दोनों में टाइप करो, लेकिन उसने शायद टाइप नहीं किया, इस बार टाइप नहीं किया, लेकिन अगले सेशन से मैं ये वादा करता हूं, जब भी कभी मैं अपना मुंह दिखाऊंगा आपको या आपके सामने प्रेजेंट होऊंगा तो 100 क्या 200% मैं कह रहा हूं कि सारे सवाल इंग्लिश और हिंदी यानी बाईलिंगुअल में मिलेंगे। क्लियर है इतनी बात? आई सवालों के साथ मैं आगे बढ़ता हूं। आपके पहले सवाल, इसको जरा ऐसे ही आप देखिए, एक मिनट, आप एक मिनट की बात कर रहा हूं, मैं बावला हो गया हूं थोड़ा सा, 20 सेकंड आप इसको कम से कम ऐसे ही देखिए, सवाल पढ़ने का प्रयास करिए, मैं जितना कह रहा हूं उतना ही करना है, ठीक है। मेरी बात समझ में आई? क्या एक व्यक्ति है, अपनी आय का 1/4 भाग भोजन पर, 2/3 भाग मकान के किराए पर। मेरी बात आई समझ में? क्या कह रहा है? 1/4 भाग भोजन पर, 2/3 भाग मकान के किराए पर, और शेष भाग याद रखना, शेष भाग आपको पर नहीं पता है। आप इस सवाल को दो तरीके से कर सकते हैं। पहला तरीका क्या है? पहला तरीका यह है कि आप अपनी पूरी इनकम को एक मानिए, एक मानिए, और इसके बाद जो भी चीजें आप अलग खर्चा कर रहे हैं उन दोनों को जोड़ लीजिए और उस एक से घटा दीजिए। तो एक से घटाएंगे तो इसका मतलब यह है कि बाकी जो आपने खर्चा किया था वो तो अलग है, एक जो आपने रखा है वो आपकी इनकम है। इसका मतलब यह है कि अगर एक में से मैं टोटल खर्चा घटा दूं तो शेष आय मुझे पता चल जाएगी। पहली चीज क्लियर है इतनी बात। दूसरी चीज क्या है जिसको हम कहते हैं निंजा टेक्निक। निंजा टेक्निक ये है कि आप ये जो नीचे वाली वैल्यूज है ना, आप इन नीचे वाली वैल्यूज का क्या कर लो, मल्टीप्लाई कर लो, एलसीएम मत लेना, मल्टीप्लाई कर लेना। तो मल्टीप्लाई मैंने किया तो चार तीन बारह। अब एक काम करो, चार तीन बारह को ही आप इनकम मान लो, बात आई समझ में? आप इनकम मान लो। क्लियर है इतनी बात? ठीक है। और अगर ये इनकम है तो सिंपल सी बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसका एक बटा चार भाग भोजन पे खर्चा होता है। एक बटा चार इसका जब कभी भी करोगे, इसका एक बटा चार लोगे तो आएगा तीन। ये फूड पे खर्चा होता है, किस पे? फूड पे। और इसी का सर एक दो बटा तीन भाग, तो इसका दो बटा तीन लोगे तो यानी कि आठ भाग। मेरी बात समझ रहे हो ना? बारह का दो बटा तीन, तीन चौके बारह, चार दूना आठ, है ना? बात समझ रहे हो? आठ। तो आठ भाग इसने खर्चा किया है भाई कितने पे? मकान के किराए पे, यानी कि रेंट पे, रेंट पे खर्चा किया इसने। अब जरा मेरी बात ध्यान से, बहुत ध्यान से सुनिए। जब मुझे ये पता है कि तीन उसने खाने पे खर्च किया है, आठ उसने रेंट पे खर्च किया है, तो आठ तीन ग्यारह तो उसने खर्च दिया। समझना ध्यान से, हमारे पास इनकम बारह थी, ग्यारह आपने खर्च कर दिया, तो आपके पास बचा क्या है सर? आपके पास सिर्फ एक यूनिट रुपया बचा हुआ है। और सवाल ने क्या बोला कि आपके पास छह सौ तीस रुपया, तो छह सौ तीस रुपया इतना ही बचा था, इसको आपने इसके बराबर कर दिया। आपसे बोला है क्या, तो उसके मकान का किराया कितना होगा? तो मकान के किराया कितना भाई? आठ यूनिट है, तो एक यूनिट की वैल्यू अगर इतनी है तो मेरे दोस्त फिर आठ यूनिट की वैल्यू निकालना कोई बहुत कठिन बात थोड़ी है। आठ का गुणा कर दो, जीरो जीरो डबल जीरो हो गया। अरे अस्सी कहां से आ गया? ये सिर्फ आठ ही यूनिट है ना। जीरो आठ तीन चौबीस के चार हो गया, और आठ छक्का अड़तालीस, अड़तालीस होता है पचास। आपको पता है कि ऐसे ढेर सारे सवाल हमने रखे हैं, एक सवाल नहीं, ऐसे ढेर सारे सवाल है, है ना, कुछ मतलब दस पंद्रह सवाल ऐसे। लेकिन आप याद रखना, ये करने के बाद आप सीख जाएंगे, आज के बाद ऐसा कभी भी कोई सवाल गलत आपसे नहीं होगा। और बहुत छोटे तरीके से बता रहा हूं, कोई एक्स वैक्स मानने की जरूरत नहीं। ऐसे बहुत सारे सवाल में लोग एक्स मान के बताते हैं, नहीं, हम ऐसे ही बता देंगे इसको। आइए जरा, कह रहा है किसी संख्या के तीन चौथाई का दो बटा तीन भाग, किसी संख्या के तीन चौथाई का, किसी संख्या के तीन चौथाई का, मेरी बात ध्यान से समझना, किसी संख्या के तीन चौथाई का मतलब तीन बटा चार। अब आप बोलोगे सर क्या मैं इन दोनों का, इन दोनों का गुणा नंबर मान लो? ध्यान से मेरी बात समझना, बिल्कुल। आप एक काम करो, आप इन दोनों के गुणनफल को आप वो संख्या मान लो, मेरी बात आई समझ में? तो इन दोनों का गुणनफल होगा सर बारह। चलो जी, मैंने नंबर बारह मान लिया। अब आपसे बोला है भाई, आपसे बोला है क्या, आओ जरा आपसे बोला है एक संख्या का तीन चौथाई, एक संख्या का तीन चौथाई, संख्या का तीन चौथाई और इसका भाई दो तिहाई, कह रहे किसके बराबर होगा? तीन चौथाई और दो तिहाई किसके बराबर होगा? तो भैया ऐसा करो, इसको काट दो, बारह हो गया, दो तिहाई छह के। बात आई समझ में? तो ध्यान से मेरी बात समझो कि आप कहोगे सर छह तो कहीं नहीं दिया, अब क्या करें? दिमाग लगाओ, दिमाग कैसे लगाओ? कह रहा भाई ये जो छह है ना, ये टोटल भाग का कितना है? तो टोटल भाग का ये एक बटा दो है, यानी कि नंबर का ये एक बटा दो है। बस इतनी सी कहानी आपको दिखानी थी। क्लियर है? आइए अगला, नेक्स्ट। बहुत ध्यान से इसको पढ़िए, बहुत ध्यान से, ध्यान से पढ़ते रहिए, फिर करते जाइए। किसी संख्या का एक बटा पांच पर है, यहां किसी किसी संख्या के दो बटा तीन से दस अधिक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आइए, मैंने बोला मुझे क्या करना है, मुझे वही काम करना है कि ये और ये, ठीक है, ये नीचे वालों के एलसीएम यानी कि पंद्रह, मुझे क्या मान लेना है वो संख्या। मेरी बात ध्यान से समझना। कह रहा है कि इसका एक बटा पांच, तो एक बटा पांच तो इसका तीन होगा, और फिर आगे कह रहा है कि इसका दो बटा तीन, तो दो बटा तीन क्या होगा सर? दस होगा, मानते हो? यार यहां तो गड़बड़ कहानी होगी, मुझे लग रहा है कि कहीं सवाल में इसने गलती कर दिया, ठीक है। किसी संख्या का एक बटा पांच पर सवाल इसने गड़बड़ कर दिया पूरा, ठीक है ना। इसको चेक करना पड़ेगा, मैंने जितना बनाना चाहा उतना तो बन तो गया, ठीक है, लेकिन फिर उत्तर भी कुछ अलग आ जाएगा। अगर मैंने बनाना चाहा तो उत्तर भी कुछ अलग ही आएगा। तो एक काम करते हैं, इसको हम डिले करते हैं, इसको हम अगले सेशन में देख लेंगे। यहाँ देखो सवाल अच्छे से पढ़ो इसको। एक कक्षा में छात्रों का तीन बटा पांच लड़कियां हैं, शेष लड़के हैं। बहुत अच्छा सवाल है ये। यदि लड़कियों का दो बटा नौ और लड़कों के एक बटा चार अनुपस्थित है, तो कह रहा तो विद्यार्थियों की संख्या का कितना भाग उपस्थित है? कितना भाग उपस्थित है सवाल ने ये पूछा है। अच्छा जी देखो भाई, मेरा मेरे कहने का ये मतलब है कि अगर जितने भी तुम्हें दिख रहे हैं, ये, ये और ये, इन सभी का क्या कर लो, सीधे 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 गुणा कर लो। तो पांच नौ पैंतालीस, पैंतालीस चौका कितना होता है भाई? एक सौ अस्सी।
मान लो कि टोटल विद्यार्थियों की संख्या इतनी है, मान लो भाई, मानने में क्या जाता है, मानने में क्या जाता है, है ना। आओ कह रहा है भाई इसका कितना सर तीन बटा पांच, जब तीन बटा पांच लोगे तो ये हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस ये कितना होता है एक सौ आठ, कितना होगा छत्तीस, ये तीन बटा पांच इसका करोगे तो आएगा एक सौ आठ। एक सौ आठ भाई सब क्या है, लड़कियां हैं, एक सौ आठ लड़कियां हैं। एक सौ आठ अगर लड़कियां तो इसका मतलब बहत्तर फिर इसमें से लड़के होंगे। अरे यही तो हाल है, अगर टोटल स्टूडेंट मेरे पास एक सौ अस्सी हैं, इसमें एक सौ आठ लड़कियां हैं तो बहत्तर लड़के होंगे। अब सवाल देखो क्या कह रहा है, क्लियर हुई बात कि नहीं? आप बोलो सर क्लियर हो गई। सवाल ने बोला है कि इसका दो बटा नौ यानी कि लड़कियों का दो बटा नौ, तो लड़कियों का अगर दो बटा नौ लोगे तो लड़कियों का दो बटा नौ कितना आएगा भाई, नौ दूना अठारह, नौ एक कम नौ, है ना, बारह दूना चौबीस। तो कह रहा है कि चौबीस लड़कियां ऐसी हैं जो अनुपस्थित हैं। क्लियर है? याद रखना मेरी बात एक ध्यान से समझ लेना। अगर मैं ये बोल रहा हूं कि मैंने किसी गोले के चार पार्ट किए हैं, मैंने बोला कि ये भाग मैं कलर कर देता हूं, और मैं आपसे पूछूं कि भैया ऐसा बताओ कलर्ड पार्ट का रेशियो बताओ, मतलब कलर्ड पार्ट के फ्रैक्शन बताओ, तो आप बोलोगे सर चार पार्ट आपने किए थे, एक बार कलर कर दिया। मैं बोलूं कि बहू ऐसा बताओ कि अनकलर्ड पार्ट का फ्रैक्शन क्या होगा, तो अनकलर्ड पार्ट का मतलब ये कि सर आपने चार पार्ट किए थे, इसमें से आपने तीन पार्ट क्या किए, अनकलर किए। अगर मुझे यहीं से लिखना हो ये भाग तो मैं क्या करूंगा, मैं ऐसा करूंगा कि मैंने चार पार्ट किए थे जिसमें से एक कलर है, बाकी तीन क्या है, अनकलर है, तो इससे मैं लिख सकता हूं बाकी तीन अनकलर है, यानी इसमें से घटा के। तो ऐसे ही मैं ये कर सकता हूं कि भाई साहब अगर ये उपस्थ अनुपस्थित की बात कर रहा है, मैं उपस्थित की बात करूं तो उपस्थित में सर नौ में से दो जाएगा, सात हो जाएगा, यानी कि सात लोग इसमें से उपस्थित हैं, तो बारह सत्ते चौरासी लोग क्या होंगे, उपस्थित होंगे। और ठीक इसी तरह से इसमें तीन बटा चार उपस्थित होंगे, है ना, बात समझते हो। अठारह चौके बहत्तर, अठारह तीन चौवन। कह रहा बताओ कितना भाग उपस्थित था, तो ये दोनों उपस्थित जोड़ दो, तो उपस्थित होंगे चार चार आठ के और आठ पांच तेरह, एक सौ अड़तीस के। सर एक सौ अस्सी का ये कितना भाग है, बस इतना ही मुझे देखना था। तो यार क्या ये चार से कट जाएगा, चार तिया बारह, चार से तो नहीं कटेगा, नहीं कटेगा ना, बिल्कुल नहीं कटेगा। सिर्फ किससे कटेगा ये सर, ये कट जाएगा आपका दो से कट जाएगा, और और किससे कट जाएगा, तीन से कटेगा क्या, आठ चार बारह, बिल्कुल कट जाएगा, तो छह से कट जाएगा ये, है ना। तो छह तिया अठारह, और छह से काटोगे तो छह दूना बारह और छह तीन अठारह, तो तेईस बटा तीस। क्लियर है भाई? आपको करना होगा तो आप ऐसे ही करोगे। ये सवाल देखो, एक नया सवाल हमने ले लिया है, बट ऐसा सवाल पूछा गया था, कई बार पूछा गया है। आप सोचोगे सर इसमें मैं क्या करूं, आप सर्वर खुजलाने लगोगे, है ना, बट करना कुछ नहीं है। पहले आप इसको सॉल्व तो करो, पहले आप इसको सॉल्व करो। जैसे ही सॉल्व करोगे तुम्हें रास्ता दिखना शुरू हो जाएगा। कैसे? तीन एक कम तीन में से एक गया तो दो बटा तीन, गुणा है तो गुणा लगा लो। सर चार एक कम चार में से एक गया तीन बटा चार, सर पांच एक कम पांच में से एक गया चार बटा पांच। ऐसे ही डॉट डॉट करके आगे बढ़ेगा। बात आई समझ में? तो होगा ये कि भाई साहब इस वाली चीज से ये वाला खत्म हो जाएगा, इस वाली चीज से ये वाला खत्म हो जाएगा। ऐसे ही जब मैं डॉट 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 करूंगा और ये वाली चीज करूंगा, यानी एन माइनस वन बटा एन, तो ये इस वाली चीज से ये खत्म हो जाएगा और ये बचा रह जाएगा, और यहाँ पे ये बचा था तो दो बचा है और एन बचा है, तो दो बटा एन आपके सवाल का राइट आंसर है। बात आई समझ में? अगला करिए, कह रहा है एक विद्यार्थी किसी कक्षा के को तीन बटा किसी विद्यार्थी किसी संख्या को दो बटा तीन से गुणा करने के लिए कहा जाता है, परंतु उसने संख्या को उल्टा लिख दिया इसने। अब कहां उल्टा लिखा है मैं क्या ही बताऊं। ये दो होगा, ये तीन होगा। कहता उसको, अच्छा भाग है, एक सेकंड रुको, एक सेकंड, सब सही है। उससे कहा गया गुणा करने के लिए, उसने क्या कर दिया, इससे भाग दे दिया। बात आई समझ में? तो यार एक बात तुम समझते हो, या तो इतने से भाग दो या तो इससे गुणा कर दो, दोनों बात तो एक ही है। मतलब इसके उल्टे से या तो गुणा कर दो या तो इसी से भाग दे दो, दोनों बातें एक ही हैं, दोनों बातें एक ही हैं। क्लियर है भाई? बहुत बढ़िया। अब सिंपल सी बात है, आपसे मैं ये बोल रहा हूं कि ये नीचे वाली चीजें हैं, इनका गुणा कर लो, यानी कि छह, छह वो संख्या मान लो। आपसे बोला जा रहा था कि आपको गुणा करना था तीन बटा दो से, तो तीन बटा दो का मतलब फिर नौ आता, और आपने गुणा किससे कर दिया सर? आपने गुणा कर दिया दो बटा तीन से, या भाग ही दे दो दो बटा तीन से तो भी बात वही आएगी। तो आप समझते हो कि तीन दोनों छह यानी कि चार आ गया। अब कह रहा है दोनों का डिफरेंस कितना दे रहा है सर? दस, और यहाँ पे कितना दे रहा है सर? पांच, तो पांच बराबर दस के, एक बराबर किसके आएगा सर? दो के, तो दो छह बराबर किसके आएगा सर? बारह के। पूछा था बस संख्या क्या है, तो संख्या कितनी हो जाएगी? बारह के। ठीक है, आइए अगला नेक्स्ट। किसी संख्या का चार बटा पांच भाग इसके बराबर है, ठीक है, तो आपसे बोला तब तीन बटा सात भाग का मान बताओ, तीन बटा सात भाग का मान बताना है। मेरी बात है समझ में? बहुत अच्छी चीज है ये, बहुत बहुत अच्छी चीज है, आप जरा ध्यान से मेरी बात समझना। बोला है किसी धन का चार बटा पांच भाग कितना है, ये रहा ये, और बताना है तीन बटा सात का मान। यार आपको फिर वही काम करना है, ये जो नीचे वाली वैल्यूज है ना, ये जो नीचे वाली वैल्यूज, आप इनका क्या कर लो, फटाक से इनका क्या कर लो, गुणा कर लो। तो सात पच्चीस पैंतीस, अब मान लो कि वह फंड जो है ना वो पैंतीस है, आपका जो प्रिंसिपल है वो पैंतीस है मान लो। आप जब इसका चार बटा पांच करोगे तो पांच सात पैंतीस, सात चौका अट्ठाईस हो जाएगा। अट्ठाईस यूनिट रिप्रेजेंट कर रहा है कि इसको सोलह, ठीक है, बात आई समझ में। अट्ठाईस से जब काटोगे तो कितनी बार जाएगा, आठ छक्का अड़तालीस, ठीक है, छह सौ के, एक यूनिट बराबर छह सौ के। आपसे क्या पूछा जा रहा है, तीन बटा सात का मान पूछा जा रहा है। आपने एक यूनिट की वैल्यू निकाली है, जब आप तीन बटा सात करोगे तो पैंतीस गुणा तीन बटा सात, सात पच्चीस पैंतीस, यानी कि पंद्रह यूनिट की आपको वैल्यू चाहिए। तो एक बराबर इसके तो पंद्रह यूनिट बराबर छह सौ गुणा पंद्रह के, तो पंद्रह छक्का नब्बे या नब्बे हजार होगा, याद रखना, नब्बे पंद्रह छक्का नब्बे नौ हजार, अरे एक सेकंड रुकना, ये डबल जीरो था, पंद्रह छक्का नब्बे, तीन जीरो होगा, ठीक है, क्लियर है इतनी बात। नेक्स्ट, किसी संख्या के एक तिहाई का, तो एक तिहाई आप लिखोगे ऐसे एक तिहाई, इससे काम नहीं चलेगा, एक तिहाई, अदरवाइज आपको एक्स एक्स मान के लगाना पड़ेगा। आप ऐसे लिख दोगे तो एक्स एक्स मानना नहीं पड़ेगा। किसी संख्या का एक तिहाई, इसका एक चौथाई पंद्रह हो, बात आई समझ में? तो कहता तो उसका तीन बटा दस क्या होगा, तो मैंने ना बोला ये सब सारे की सारे नीचे जो वैल्यू है सबका क्या कर लो, गुणा कर लो। तो चार तिया बारह, अब एक सौ बीस ले लो, मानते हो। अब आपसे बोला एक सौ बीस का एक तिहाई, एक चौथाई, कहता ये पंद्रह के बराबर है, ठीक है जी, बारह यानी कि दस, दस यूनिट बराबर किसके हो जाएगा, पंद्रह के बराबर हो जाएगा, ठीक है जी। आपसे पूछा क्या जा रहा है सर कि एक सौ बीस का आप बताओ तीन बटा दस, ठीक, बारह दूना चौबीस, तो चौबीस यूनिट की वैल्यू पूछ रहा हूं आपसे, बात आई समझ में। तो एक बराबर हो जाएगा सर पंद्रह बटा दस के, और सर चौबीस यूनिट की अगर वैल्यू पूछेगा तो क्या निकलेगा, जरा ध्यान से समझो कि दो करोगे तो बारह दूना तीस, सॉरी पंद्रह दूना तीस, यहाँ हो जाएगा बारह के, यहाँ हो जाएगा दस के, ये कटा तो बारह तीन छत्तीस। समझ गए आपको क्या करना है। आई नेक्स्ट, एक आदमी अपनी आय का दो बटा तीन, एक बटा तीन भोजन पे खर्चा करता है, ठीक है, और आय का दो बटा पांच मकान के किराए पर। फिर कह रहा है अपनी आय का एक बटा पांच, याद रखना शेष वेश नहीं बोल रहा है, अगर शेष वेश बोलता तो कहानी कुछ अलग होती। कह रहा है कि एक बटा तीन भोजन पर, अपनी आय का दो बटा पांच मकान के किराए पर, अपनी आय का एक बटा पांच कपड़े पे, यानी कि हर चीज आय का बोल रहा है। तो सिंपल सी बात है, आप एक काम करो, ये जो जितनी भी नीचे वाली चीजें हैं सबका गुणा क्या मान लो, आय। तो पांच पच्चीस पच्चीस या पचहत्तर, पचहत्तर मान लो मैं अपनी आय। अब कह रहा है भाई ऐसा है कि इसका एक बटा तीन किस पे, भोजन पे, यानी कि फूड पे, एक बटा तीन करोगे तो पच्चीस। और फिर कह रहा है कि इसका दो बटा पांच, तो दो बटा पांच करोगे तो पांच से काटोगे इसका, देखो भाई पचहत्तर गुणा दो बटा पांच, मैं कर देता हूं एक बार, पंद्रह दूना तीस, तो तीस किस पे खर्चा कर रहा है सर, रेंट पे, मकान के किराए पे। किस पे खर्चा कर रहा है, रेंट पे।
और रेंट पे। बात आई समझ में? अपनी आय का एक बटा पांच, यानी कि एक बटा पांच, तो एक बटा पांच करोगे इसका तो आएगा पंद्रह, तो पंद्रह वो खर्चा कर रहा है क्लॉथ पे, तो अब देख लो कितना खर्चा कर चुका है, तो ये जगह चालीस तीस सत्तर, सत्तर खर्चा कर चुका है, मेरे पास बचा है सिर्फ पांच यूनिट, ये रिमेनिंग है, रिमेनिंग है ये, और रिमेनिंग पांच यूनिट है। आपसे बोला है कि आपको, आपके पास अभी भी चार सौ रुपया शेष है, तो ये रिमेनिंग चार सौ के बराबर कर दो, सीधे सीधे चार सौ के बराबर। पांच से जब काटोगे तो पांच अट्ठे चालीस होता है, अस्सी रुपया। तो यहाँ ये एक यूनिट की वैल्यू है, याद रखना। पांच से जब आपने चार सौ को बराबर किया तो पांच से काटोगे तो कितना आएगा, आठ पंजे चालीस, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू यहाँ पे आठ सौ आई। आपसे पूछा कि आय बताओ, तो आय तो आपका पचहत्तर यूनिट है, तो यहाँ आठ सौ सॉरी अस्सी गुणा पचहत्तर, मानते हो पचहत्तर दूना होता है डेढ़ सौ, पंद्रह चौके होता है साठ, तो छह हजार आपके सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। आप ऐसे ही करोगे, एक्स वैक्स मान के लगाओगे तो बहुत सवाल कॉम्प्लिकेट होगा, बहुत सवाल कॉम्प्लिकेट होगा, ठीक है। अब ये देखो सबसे लंबा सवाल, आज का सबसे बढ़िया सवाल, कह रहा है कि एक है, यहाँ का नहीं है, एक है, एक है, एक छड़ के एक बटा दस भाग को लाल रंग से, बहुत प्यारा सवाल है ये, एक बटा बीस भाग को नारंगी रंग से, एक बटा तीस भाग को पीले रंग से, एक बटा साठ भाग को हरे रंग से, एक बटा पचास भाग को नीले रंग से, एक बटा साठ भाग को काले रंग से रंग दिया जाता है। आई बात समझ में? तो ऐसा करो, एक काम करो, जब इन सभी से मुझे काटना है तो मैं एक काम करता हूं कि इन सभी का एलसीएम ले लेता हूं। एलसीएम से भी कहानी सेम आएगी, याद रखना। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं, क्योंकि सिंपल सी बात है कि ये सारे के सारे नंबर उसको काट दे। अगर शेष लिखा होता, शेष, तब फिर मैं सभी का गुणा करता, और शेष ना लिखा है तो इसका मतलब सभी का एलसीएम से भी काम चल जाएगा, ठीक है। कहीं भी, भी अगर शेष बोल देगा तो गुणा करना पड़ेगा, और शेष ना बोले तो आप मल्टीप्लाई सॉरी एलसीएम से भी काम चला सकते हैं, ठीक। अब दस, बीस, तीस, साठ, पचास और साठ, दस, बीस, पचास, चालीस, चालीस नहीं है, साठ है, इन सभी का एलसीएम क्या ले सकते हो, तीन सौ ले सकते हो भैया, तीन सौ। अब बोले सर बिल्कुल सही है, ध्यान से मेरी बात समझना। इसका एक बटा दस, एक बटा दस का मतलब तीस भाग, किससे रंगा हुआ सर, रेड से, ठीक है। और क्या बोला है भाई, एक बटा बीस भाग, तो एक बटा बीस का मतलब पंद्रह, नारंगी, एक बटा तीस भाग पीले से, एक बटा तीस का मतलब दस भाग, येलो।
येलो, एक बटा साठ भाग हरे से, एक बटा साठ का मतलब क्या होता है, आ, पांच यूनिट, ये ग्रीन से। फिर क्या बोल रहा है, एक बटा साठ, सॉरी एक बटा पचास नीले से, तो एक बटा पचास करोगे तो यहां लिख लो एक बटा पचास, तो छह भाग, ये किससे, ब्लू से। और एक बटा साठ भाग किससे सर, एक बटा साठ भाग ये काले से, यानी कि ब्लैक से, तो एक बटा साठ का मतलब होता है पांच। कह रहा है शेष भाग वायलेट से रंगा जाता है, यदि वायलेट रंग के भाग की लंबाई ये है। तो आप मेरी बात समझ रहे हो, सभी को क्या करना है, जोड़ना है मुझे। सभी को जोड़ोगे तो ये हो गया पंद्रह और ये सॉरी बीस, तीस, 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 साठ, साठ और पांच, साठ और ये इकहत्तर हो जाएगा, इकहत्तर यूनिट। सर इकहत्तर यूनिट रंगा है, यानी कितना यूनिट रंगा नहीं है, तो तीन सौ में से आप क्या घटा दो, इकहत्तर यूनिट घटा दो। तीन सौ में से क्या घटा दो, इकहत्तर यूनिट आप घटा दो। बताइए समझ में, तीन सौ में से आप इकहत्तर यूनिट घटा दो। आप इकहत्तर यूनिट घटाओगे तो आएगा मेरे पास, आपसे बोला है छड़ किलो भाई, यानी तीन सौ यूनिट की वैल्यू बतानी है। यार तीन सौ यूनिट की वैल्यू बतानी है तो सिंपल सी बात है कि ये ठीक है, इकहत्तर घटाओ इस पे, तो एक घटाया तो नौ आया, यहाँ बचा मेरे पास कितना, अट्ठाईस, सॉरी उनतीस, उनतीस में से सात घटाया तो बाईस है। ठीक है, क्लियर है। ये बराबर हो जाएगा बारह इसके, इतना बराबर। तो तीन सौ यूनिट की वैल्यू चाहिए। सिंपल सी बात है, आप जरा ध्यान से मेरी बात समझना। पहली बात तो तीन का मल्टीपल आना चाहिए, ये तीन सौ यूनिट की बात है, और थोड़ा सा ज्यादा आना चाहिए, बारह से थोड़ा ज्यादा, तो बारह से थोड़ा ज्यादा अट्ठारह ही है। आप चाहो इसको काट के भी कर सकते हो, नौ आठ बहत्तर, आठ तीन चौबीस, मतलब कर सकते हो, है ना। चलिए नेक्स्ट, कह रहा है कोई एक टिन है, इसका चार बटा पांच भाग भरा हुआ है, क्लियर है। कह रहा है कि छह बोतल तेल निकाल लिया जाता है, छह बोतल तेल निकाला जाता है और चार बोतल तेल डाल दिया जाता है। अच्छा जी, कहता अब ये कितना भरा रह गया, इतना। बताइए समझ में। तो यार देखो, मान लो आप नीचे वाले का गुणा कर लो, इसका मतलब बीस यूनिट, पहले टोटल बीस यूनिट तेल था, मतलब टोटल टंकी तो बीस यूनिट की है, आपके पास चार बटा पांच तेल था, यानी कि सोलह यूनिट आपके पास तेल था, और जब आपने छह निकाला और चार बोतल डाल दिया, तो इसका मतलब आपके पास तेल कितना बचा, चार पंजे बीस, पांच तिया पंद्रह।
बात आई समझ में? यानी एक यूनिट अभी भी आपके पास कमी है। तो एक यूनिट कमी का मतलब क्या है सर? आपके पास दो बोतल, बात आई समझ में? एक यूनिट बराबर दो बोतल, सिंपल सी बात है। यहां देखो छह निकाला चार डाला, इसका मतलब दो बोतल कम आप कर रहे हो। एक यूनिट बराबर दो बोतल, क्या आपसे बोला है तो दिन में कितनी बोतल, सॉरी दिन नहीं है टिन है, ये ये टिन है, टिन में कितनी बोतल तेल है? तो यार हर बच्चा जानता है कि टिन में कितनी बोतल है, एक बराबर दो के तो दस यूनिट तेल है, एक बराबर दो के तो बीस बराबर, समझते हो ना? बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, अगला, एक परीक्षा में एक छात्र को एक संख्या का पांच बटे चौदह ज्ञात करने के लिए कहा जाता है। भूलवश उसने क्या किया, पांच बटा चार निकाल दिया। बहुत बढ़िया, जिसे हुआ यह कि सही उत्तर का पच्चीस अधिक आ गया। ठीक है, मैंने बोला था कि नीचे वाला वही काम करो, नीचे वाला दोनों का गुणा करो, तो चौदह चौदह चौके छप्पन। आपको निकालना था कितना भाई, पांच बटा चार। अगर पांच बटा चार निकालते तो बीस मिलता, और आपने निकाला क्या सर, चार बटा पांच बटा चार निकाला है ना, तो चौदह पच्चीस सत्तर मिलेगा। कितना कह रहा है अधिक आया सर, पचास अधिक आ रहा है। सवाल ने बोला कि पच्चीस अधिक आया, इसका मतलब ये कि सर एक यूनिट की जो, सॉरी दो यूनिट की जो वैल्यू है वो एक के बराबर है। दो की एक के बराबर है तो तेरह बराबर के, सॉरी छप्पन बराबर के सर अट्ठाईस के बराबर होगा, आधा होगा ना, आधा होगा। ठीक है, सवाल फास्ट लगना स्टार्ट हो जाएगा। एक संख्या को एक भिन्न का तीन बटा पांच ज्ञात करने के लिए कहा जाता है, मतलब तीन बटा पांच ज्ञात करने के लिए कहा जाता है। भूलो उसने क्या किया, तीन बटा पांच से भाग दे दिया। यार मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि चाहे आप तीन बटा पांच से भाग दो, चाहे आप पांच बटा तीन से गुणा करो, तो अब नीचे वाली चीजों को आप गुणा करके क्या निकाल लो, संख्या निकाल लो, यानी कि पांच या पंद्रह वो संख्या है। अब मैंने अगर इसका तीन बटा पांच निकाला होता तो ये नौ आता। अब भूलवश मैंने क्या किया, पांच बटा तीन कर दिया तो ये पच्चीस आ गया। बताइए समझ में। सवाल नहीं बोला इस तरह परिणामी, इस तरह सही परिणामी से इतना अधिक है, तो आप खुद ही देख लो सर कितना अधिक है, तो ये सोलह बराबर हो जाएगा बत्तीस बटा पचहत्तर के, तो एक यूनिट की वैल्यू हो जाएगी दो बटा पचहत्तर के। आपसे क्या पूछा है, सही परिणामी। अच्छा सही परिणामी का मतलब क्या है, नौ बटा पचहत्तर के। ठीक है, सही परिणामी नौ आना चाहिए ना, नौ गुणा दो बटा पचहत्तर के। आप इसको काट भी सकते हो सर, आएगा पच्चीस के और तीन दूना आ जाएगा छह के, तो छह बटा क्या आ जाएगा पचहत्तर के, छह बटा पच्चीस के। ठीक, चलिए आज का ये लास्ट सवाल है, इसको जरा फटाफट से एक बार देखिए और निपटा देते हैं। कह रहा है एक व्यक्ति एक किताब का दो बटा पांच भाग पहले दिन पढ़ता है, कह रहा है दूसरे दिन पहले दिन की तुलना में इतना भाग अधिक पढ़ता है। ठीक है, बहुत बढ़िया। कह रहा है कि तीसरे दिन के लिए वो पंद्रह पृष्ठ बचे हुए हैं। ध्यान से समझना, कह रहा है कि पहले दिन उसने इतना पढ़ा, ठीक है, और पहले दिन की तुलना में उसने एक बटा तीन ज्यादा पढ़ा। बताइए समझ में? तो सबसे पहले आप वही करो, पांच या पंद्रह, टोटल पृष्ठ मान लो पंद्रह है आपके पास। आपने पहले दिन क्या पढ़ा था भाई? आपने पहले दिन पढ़ा था दो बटा पांच, यानी कुल मिला के आपने छह यूनिट पृष्ठ पढ़ दिए थे आपने, है ना। और आपसे कह रहा है कि एक बटा तीन आपने ज्यादा पढ़ा है, एक बटा तीन आपने ज्यादा पढ़ा है, ठीक है। तो यार कह रहा था कि दूसरे दिन भी आप छह तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, साथ साथ इसका एक बटा तीन, इसी का एक बटा तीन, तो इसका एक बटा तीन निकालोगे तो आएगा दो, कह रहा दो आपने ज्यादा पढ़ा है, बताइए समझ में। तो इसका मतलब पहले दिन आपने छह पढ़ा और दूसरे दिन आठ पढ़ा। अब आठ छह चौदह आप पढ़ गए हैं, आपके पास बचे कितने सर? एक पृष्ठ, एक यूनिट पृष्ठ बचा है। कह रहा ये पंद्रह के बराबर है। तो कह रहा बताओ टोटल पृष्ठ कितने, तो एक बराबर पंद्रह के, तो दो बराबर पंद्रह बराबर दो सौ पच्चीस, जस्ट स्क्वायर। उम्मीद है कि ऐसे कहीं भी कुछ भी कोई भी सवाल आएंगे तो आप आराम से कर लेंगे। और याद रखना हर एक पेपर में पूछा जाता है, हर एक पेपर में एक सवाल इसके पक्के होते हैं, चाहे आप mts की बात कर लो, चाहे आप, अ, CHSL की बात कर लो, हंड्रेड परसेंट भाई एक सवाल पक्का होता है, ठीक है। बहुत ध्यान से पढ़ो इसको, बहुत ध्यान से इसको देखो। बाकी मैं आप सभी से एक ही चीज कहना चाहता हूं कि वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है। आज इतना ही, थैंक यू सो मच।